नमस्कार दिस्वीन आज पुन्हा उपस्ते दुआ हूँ मैं हूँ आचारे राम कृष्ण सास्तरी और आपका आपका आपकी योटोब चैनल एस्ट लोजर एक्सपर्ट में आपका श्वागत है आईए विगत के भीडियो में मैंने आपको बहुत सारे उपाये बता चुका ह हूँ और बहुत पुजा के भीधि भी बता चुका हूँ ऐसे इसे क्रम में आज पुन्हा में आपके सामने भगवान शूर नारण को परशन्न करने के लिए भगवान शूर नारण को जल अरपन करते समय क्या चीज़ का ध्यान रखना चाहिए और भगवान शूर नारण को जल किस तरीकेशे अरपण करना चाहिए जिसे भगवान को तुरंत प्राप्त हो और आपका उश्का शहज फल शिगर प्राप्त हो सरपर्थम शूर्य को जल परतिदिन देने चाहिए क्योंकि भगवान शूर्य नार्याने को जल देती समया प्रात शूर्य उदाई से लेकर शाम को शूर्य अस्त तक भगवान शूर्य नार्यान को जल और पण कर सकते हैं परत बारवजे से पूर्वही दिया हो जल शिगर फल देने वाला होता है इसलिए भगवान सूर नान को जल आपको प्राप्त ही दें तो अधिक उत्तम फल आपको प्राप्त होगा तो सूरे को जल देते समय क्या चीज़ करना है आपको तामबे के लुटिया लेना है उसमें लाल शिंदो डालना है और लाल फुल राल डालना है उसके अंदर और इसे लेकर जहां शूरे की पर्तिक बना हुआ हूँ अथवा आप तुलश के गमले पर आप शूरे को जल नहीं देंगे और यह शूरे मुखी फूल जिस गमले में रखा हुआ है आप उस गमले पर भी दे सकते हैं परम्तु एक चीज में देखता हूँ जाल पति दिन देने वाले भी इस नियम को ना जानने की बज़े से आथवा लापरवय करने की बशोने शूरे का पुझान करने का फ्लप्राप्त नहीं होता इसलिए कुछ शुक्ष्म नियम में जिसको पालन कर नहीं होगा शूरे को जल देते समया पूरव के तरह मों करके भगवान शूरे नान को जल देने चाहिए जहां आप जल देंगे वहां आपका प्यार कदापी नहीं जाना चाहिए और शूरे को जल देने के बाद वहां से जल दियावा छिटे हमारे प्यार पे नहीं लगना चाहिए तो आईए मैं मैं बताता हूँ आपको किस परकार से शूरे को जल अरपन करना है शूरे मुखी फुल लाकर एक गमले में लखे जिसमें मिट्टी रखे थोड़ी अपने पैर से उचाही स्थान पर रखे उनको और जल दे जल देती शमया गमले के अंदर ही जल का शमाबेश हो उसका छिटा प्यार पे नहीं लगना चाहिए और जब शूरे को जल देंगे तो हाथ उपर करके जल दियावा उस जल के मात्यमशी आप शूरे को दर्शन करें और मन में ओम घ्रिणी सूरी आयनमा अथवा ओम आदित्य आयनमा इस मंत्र का आप जाब करेंगे इस तरशे आप शूरे को जल देंगे जल देने एक बाद दियावा जन लेकर आप अपने नेत्र पे लगाएंगे नेत्र पे लगाकर अपनी मनोकामनों चल करेंगे इस तरशे शूरे को जल देंगे और भी मंत्र आपको कुछ नहीं याद है तब आप गायत्री मंत्र के द्वारा भी भगवान शूरे आयनको जल आरपन कर सकते लाल फूल और लाल जन्धन ताम्बेक लूटिया में सुत जल लेकर शूरे को जल देंगे देते समया पैर में छिटा नहीं लगना चाहिए और देते समया ओम घ्रिणी शूरे आयनेमा ओम आधित्या आयनेमा अथवा अपने गायत्री मंत्र का उच्चान करते वो शूरे को जल देना है शूर्य को जल देने शे ग्रहों का राजा माना जाता है शूर्य को इसलिए अगर आप शूर्य को जल दीएंगे तो शूर्य अगर नीमना इस्तितिपे है नीच अवस्ता में है तब भी वो शुब भल को प्रदक्त करेगा जिससे आपके कुंडली के अंदर ग्रह मजबूत र अगर इस तर से आप शूरे को जल अरपड़ करेंगे तो आपका शभी मनोकामना शिग्रा पूर्ण होगा ध्यान रहे शूरे को जल देते समख तो तूलिशी की पेड़ पर आपको शूरे को जल नहीं देना है अगर ये दो चीज नहीं तो आप खाली गमले पर शूरे के लिए जल अरपड़ कर दें हस्त मित्राज के लिए तरही फिर एक और विधी लेकर मैं आपके सामय बस्त रहूंगा हरियो